कड़ी वाले बाबा की अद्भुत कहानी शास्त्रों में कड़ी वाले बाबा की कथा आती है एक बाबा जी थे, वे गाओ गाव जाकर बड़ी उग्र तपस्या करते थे उनके पारने भी बड़े-बड़े धनवानों के घर पर ही होते थे एक बार वे पाड़ना करने के लिए एक व्यक्ति के यहा गए उसकी पत्नी ने बाबा जी के लिए कड़ी खिचड़ी बनाई थी इन्हें कड़ी बहुत भागे और जाने के वक्त व्यक्ति ने कहा कि बाबा जी हर रोज हमारे घर पर आना, हम हर रोज कड़ी बनाएंगे, आपको शायद कड़ी अच्छी लगती है, बाबा जी खुश हो गए और वे अगले दिन समय पर पाढ़ने के लिए पहुंचे, उस दिन भी उन्होंने कड़ी ही ज्यादा ली और पेट भर कर उसे पी ली फिर तो ये रोज का सिलसिला हो गया, बाबा जी किसी अन्यगाव जाने के लिए तयार ही नहीं हुए, एक दिन शाम को ध्यान करते वक्त उन्हें कड़ी की याद आई और उन्हें लगा कि बहुत दिन हो गये, मेरा सन्यास मैंने कड़ी के कारण हार दिया, अगले दिन वे वेक्ति के घर पर आए और उन्होंने सिर्फ कड़ी ही ली, गले गले तक उन्होंने कड़ी पी ली और फिर पूरी उल्टी कर दी, उल्टी की हुई कड़ी को ही उन्होंने वापस पीना शुरू किया, वेक्ति तो देखता रह गया, उसने बाबा जी को रोका, बाबा जी य गुरु भगवन पूछते हैं कि हमारी परिस्ति कहीं बाबाजी के जैसी तो नहीं। पूछने जैसी बात हैं जीने के लिए खा रहे हो या खाने के लिए जीरे हो।